नमस्कार दोस्तों, अगर आपने रिसेंटली कुछ न्यूज़ सुना होगा तो आपको पता होना चाहिए कि बंगाल में, west bengal में यहाँ पर एक सेपरेट स्टेट की डिमांड कही जा रही है। कुछ bjp एमपीज के द्वारा ये जो मुद्दा है उसको रेस किया गया है। ये आप देख सकते हो, BJP MP reiterates demand for separate North Bengal despite party warning. यहां पर भी आप देख पाओगे दो bjp एमपीज के द्वारा north bengal union territory, और एक और मैं आपको बताऊंगा यहां पर दो राज्य अलग करने की बात कही, कही जा रही है। तो इसके बारे में तो हम समझेंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा मुद्दा है इस वीडियो के अंदर वो ये है कि अभी तक अगर आप बंगाल में देखोगे तो कई बार यहां पर मुद्दा उठा है। ये जो मूवमेंट है स्पेशली north bengal में, इसको सेपरेट स्टेट की डिमांड की बात कही जा रही है। तो कौन-कौन से मूवमेंट थे, क्यों हो रहा था, इन सब के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। काफी कुछ जानने को आपको मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, दो bjp के MP from West Bengal recently उन्होंने कहा कि सेपरेट स्टेट होना चाहिए, that should be carved out in Jangal Mahal and North Bengal. Don't worry, मैं अभी आपको मैप में सब कुछ दिखाऊंगा कि ये है कहां पर, जंगल महल किसको कहा जा रहा है, north bengal किसको कहा जा रहा है। लेकिन मैं आपको पहले बता दूं कि bjp जो पार्टी है एज अ होल, उन्होंने बोल दिया है कि ये जो स्टेटमेंट्स आए हैं ये उनके द्वारा बोला गया है, पार्टी से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो यहां पर ये जो bjp के एमपीज हैं, दो, दो bjp के एमपीज मैं बता दूं, सबसे पहले थर्टींथ ऑफ जून, जून, जून को अलीपुरद्वार जो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है वहां पर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी, उनके जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं जॉन बरला, उन्होंने यह सवाल उठाया कि north bengal में एक यूनियन टेरिटरी या फिर स्टेट का दर्जा मिल जाना चाहिए। ये आप देख सकते हो west bengal का पूरा मैप आपको दिख रहा होगा। तो ये स्पेशली ये जो north bengal है ना, ये हमेशा से विवाद में रहा है, हमेशा से। जैसे आपने gorkhaland के बारे में सुना होगा, और भी दो तीन इस तरह के मेजर मूवमेंट हुए हैं जो कि हम आगे चर्चा करेंगे, लेकिन इसी को अलग राज्य का जो डिमांड है वो bjp के एमपी के द्वारा उठाया गया। फिर आगे चलकर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को यहां पर जो एक और एमपी हैं बंगाल से, सुमित्रा खान, उनके द्वारा कहा गया कि जंगल महल रीजन को अलग कर देना चाहिए। ये आप, ये आप देख रहे हो ना, इसका वेस्टर्न पार्ट अगर आप देखोगे, ये जो, ये जो आप, अ, ऑरेंज कलर में देख रहे होंगे, ये, ये तीन डिस्ट्रिक्ट एक तरह से जंगल महल कहा जाता है। जंगल महल बेसिकली पहले ये काफी हद तक मॉइस्ट एरिया हुआ करता था, काफी बड़ा गढ़ हुआ करता था मॉइस्ट का, अब तो चला गया उतना, लेकिन इसको भी एक अलग राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, ऐसा bjp एमपी का कहना है। और याद रखिएगा एक चीज, जब भी यहां पर अलग स्टेट की डिमांड होती है ना, हमेशा आपको दो तीन चीजें कॉमन मिलेंगी। वो क्या है? Lack of development, education, health, infrastructure, इस तरह की चीजों के डिमांड जो हमेशा उठता है कि वहां पर एम्प्लॉयमेंट नहीं है, जॉब्स नहीं है, लोगों को साइडलाइन किया जा रहा है बाकी राज्य के लोगों के मुकाबले। तो यही बेसिकली होता है, लैक ऑफ डेवलपमेंट, यही मेन डिमांड है। लेकिन उसी दिन क्या हुआ, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को यहां पर जो bjp स्टेट प्रेसिडेंट हैं दिलीप घोष, उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया है कि ये जो लीडर्स हैं उन्होंने पर्सनल कैपेसिटी में ये बयान दिया है, bjp इसको सपोर्ट नहीं करती है। तो ये तो अभी का मुद्दा हो गया प्रेजेंट में।
क्वेश्चन ये आता है कि बंगाल में हमेशा से ये मुद्दा क्यों उठ रहा है। स्पेशली तीन मूवमेंट की मैं बात करूंगा। सबसे पहले हम देखेंगे gorkhaland मूवमेंट, जो कि सबसे लंबा चलता आया है और हमेशा इसकी चर्चा होती है। gorkhaland मूवमेंट की अगर हम बात करें तो ये एक वॉयलेंट मूवमेंट टर्न आउट हो गया था इन दी 1980s। तो 1980s में इसका पूरा आप कह सकते हो एक वॉयलेंट मूवमेंट के तौर पर तैयार हुआ था और जो गोरखास रहते हैं वहां पर उन्होंने सेपरेट स्टेट का डिमांड किया था, स्पेशली darjeeling हिल्स के अंदर। ये मैं आपको north bengal का मैप दिखा रहा हूं। अभी आपको मैंने दिखाया था ना यहाँ पर ये जो तीन डिस्ट्रिक्ट हैं ऊपर वाले, darjeeling, जलपाईगुड़ी और कूच बिहार, ये तीन इंपॉर्टेंट है, यहीं पर अक्सर जो है डिमांड उठती है। तो इसी का जूम इन मैप आप देख पा रहे हो, ये darjeeling हो गया, कैलिम्पोंग का एरिया हो गया, इसके अलावा जलपाईगुड़ी में बहुत सारे जो नॉर्दर्न एरिया हैं, कूच बिहार हो गया, इसके कुछ नॉर्दर्न एरियाज हो गए, इनको एक प्रकार से gorkhaland बनाना चाहिए, इसकी डिमांड उठ रही थी। और साथ ही साथ जो siliguri कॉरिडोर, ये आप देख रहे हो ना siliguri वाला एरिया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, darjeeling हिल के साथ साथ इसको हो रहा था। ये बेसिकली लीड किया जा रहा था, एक पार्टी एक फाउंड की गई थी, एक फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है गोरखा नेशनल लिबरेशन फ्रंट। इसके जो फाउंडर थे सुभाष जी सिंह, इनके द्वारा इसको पूरा लीड किया जा रहा था। और एलिगेशंस उनके द्वारा यही लगाया कि अगेन वही सेम चीज, electricity, health care, school, jobs नहीं है, इसलिए हमें अलग राज्य चाहिए। और ये जो एजिटेशन अगर आप देखो कि बहुत ज्यादा वायलेंट हो गया था 1985-86 के समय, जब 1200 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हुई थी इसके अंदर, बड़ी बात होती है। और फाइनली जाकर ये जो पूरा एजिटेशन है वो किसी प्रकार से समाप्त हुआ जब 1988 में यहां पर इसका जो darjeeling वाला हिल वाला एरिया है, ये जो आप darjeeling का देख रहे हो, इसको एक प्रकार से कुछ ऑटोनॉमी देने की कोशिश की गई, मतलब स्वायत्तता देने की कोशिश की गई वहां पर कि लोग खुद से कुछ डिसीजन ले सकें। इसको बोला गया darjeeling गोरखा हिल काउंसिल और ये करीब 23 साल तक चलता रहा के 2007 तक अगर आप देखोगे, सॉरी 2007 नहीं 2011 तक, इनफैक्ट मैं आपको आगे बताऊंगा फिर ये क्या बन गया। तो 2011 तक ऐसे ही एडमिनिस्टर होता रहा, कुछ ऑटोनॉमी दिया गया वहां पर लोगों को डिसीजन वगैरह के मेकिंग में। फिर क्या होता है 2007 में वापस ये जो डिमांड है वो उठ जाता है। अब इस बार जो डिमांड है वो एक लीडर है बिमल गुरुंग। ये बिमल गुरुंग क्या थे, ये जो घीसिंग है उसी के एक प्रकार से एड आप कह सकते हो, सुभाष घीसिंग जो है उसी के एड था बिमल गुरुंग। ये यहां पर क्या करता है कि इसको उठाने की कोशिश करता है। उस समय क्या करता है ना, ये जो पार्ट, ये जो ऑर्गेनाइजेशन बना था GNLF ओरिजिनल जो ऑर्गेनाइजेशन था, इससे ये ब्रेक कर जाता है और अपना खुद का एक पार्टी बना लेता है गोरखा जन मुक्ति मोर्चा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, गोरखा जन मुक्ति मोर्चा अगर आप आज के डेट में देखोगे तो bjp के साथ पावर में आपको पता ही होगा 2010 से यहां पर bjp के एमपी बनता आ रहा है because of the support of Gorkha Janmukti Morcha. फिर ये जो पूरा मूवमेंट है इनके बिमल गुरुंग, इसके द्वारा चलाया गया 2011, 13, 17 में। लेकिन 2011 में क्या होता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया जाता है। ये जो पहले काउंसिल था ना darjeeling हिल, darjeeling गोरखा हिल काउंसिल, इसको हटाकर एक बड़ा एरिया ऑटोनॉमी दी जाती है। इसको बोला जाता है आज के डेट में आप जानते हो गोरखा टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन। ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहां पर बहुत सारी जो ऑटोनॉमी है वो देने की कोशिश की जाती है। अब इसका एरिया बढ़ा दिया जाता है, मैंने आपको बताया ना darjeeling का एरिया था, इसके अंदर कैलिम्पोंग हो गया, इन सबको भी यहाँ पर ऐड करने की कोशिश की जाती है नए वाले एरिया के अंदर। फिर 2017 में काफी लंबा चला था, अगर आपको याद हो तो ये रिसेंट टाइम्स की बात है, 2017 में 104 दिन तक पूरा शटडाउन हो गया था, काफी ज्यादा चिंता बढ़ गई थी कि एग्जैक्टली होने क्या जा रहा है वहां पर। और उस समय क्या है कि ये जो लीडर था गुरुंग, ये छुप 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 गया और आगे चलकर लास्ट ईयर ही ऐसा है कि वो सामने आता है और उसने तृणमूल कांग्रेस को सपोर्ट किया, ये भी बताया जाता है। और उसके बाद आप देखोगे तो ऐसा कोई बहुत डिमांड नहीं होती है, मतलब ये gorkhaland को लेकर पिछले एक दो साल से कोई बहुत बड़ा कोई डिमांड ऐसा हमें देखने को नहीं मिलता है। लेकिन मैं आपको बता रहा था कि 2009 से जो जो गोरखा जनमुक्ति मोर्चा पार्टी है वो bjp के साथ साथ सरकार आप कह सकते हो कि विन करते आई है वहां की जो लोकसभा सीट है। तो एक तो ये हो गया आपका। और दूसरा हम बात करें दूसरे मूवमेंट की, वो है आपका कम, कामतापुर मूवमेंट की अक्सर चर्चा होती है। कामतापुर मूवमेंट अगर आप देखोगे बेसिकली वहां पर एक कम्युनिटी रहती थी जिसका नाम था कोच राजवंशी। कोच राजवंशी कम्युनिटी जो है वो एक शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी थी इन इन west bengal. और इनका ये डिमांड था कि आठ में से north bengal में आप देखोगे आठ में से सेवन जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसको एक प्रकार से यहां पर इसके अंदर लाना चाहिए। इसके साथ साथ यहां पर जो कई सारे आसाम के डिस्ट्रिक्ट हैं, मैं आपको दिखाता हूं, ये आप देख रहे हो ना, ये north bengal का डिस्ट्रिक्ट हो गया एक तो ये वाला पूरा कोच बिहार तक। इसके अलावा आसाम, यहां से आसाम स्टार्ट हो जाता है राइट साइड में, ये आप देख रहे हो आसाम में कोकराझार हो गया, इसके अलावा बोंगई गांव अगर आपको पता हो, इस तरह के कई सारे ऐसे जो एरियाज हैं उसको भी लाया जाए। इनफैक्ट बिहार का जो किशनगंज है, इसके लेफ्ट हैंड साइड में आप देखोगे यहां पर बिहार का किशनगंज जो है उसको भी इसके अंदर शामिल किया जाए, और नेपाल का भी शामिल कर लो। इनका कहना था कि नेपाल का जो झापा है उसको भी इसके अंदर शामिल कर लो। और सबसे पहली बार इन्होंने इसको रेस किया था 1995 में, क्योंकि उसके एक लीडर थे KLO, Kamtapur liberation liberation organisation, ये बनाया गया था, ये एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन था और इन्होंने इसका पूरा जो है उठाया था मुद्दा। और अगेन यहां पर भी अगर आप देखोगे तो उनका यही कहना था कि हमें जो अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या है, लैंड एलिनिएशन किया जा रहा है, लैंग्वेज हो गया, आइडेंटिटी हो गया, इकोनॉमिक डिप्राइवेशन, वही एक मुद्दा यहां पर आ रहा था। लेकिन 2000 के बाद ऐसा कोई बड़ा मुद्दा ये सामने नहीं आया और फिजल आउट हो गया, क्योंकि इनके जो कई सारे लीडर्स थे उसको यहां पर अरेस्ट कर लिया जाता है और उसके बाद ये कामतापुर मूवमेंट जो है कुछ भी बढ़ नहीं पाता है। तो ये दूसरा वाला मूवमेंट हो गया। तीसरा अगर हम बात करें तो यहां पर ग्रेटर कूच बिहार एजिटेशन की बात होती है। कूच बिहार मैंने आपको बताया था सबसे आखिरी डिस्ट्रिक्ट है, यहां पर आप देख सकते हो वापस से ये कूच बिहार वाला हो गया, यहां पर ये आसाम का सबसे आखिरी, ये सॉरी west bengal का आखिरी डिस्ट्रिक्ट है और राइट साइड में फिर आसाम स्टार्ट हो जाता है। इसकी भी अलग कहानी मैं आपको बताता हूं। कूच बिहार अगर आप देखोगे तो आजादी के बाद 1949 में इसको भारत के साथ मर्ज कर दिया गया था। इसमें क्या होता है, इसको सी कैटेगरी का स्टेट दिया गया। आपने अगर आपको याद हो तो जब अलग अलग स्टेट बने थे तो ए कैटेगरी, बी और सी, डी और यूनियन टेरिटरी वगैरह आपको पता होगा इस तरह से। तो ये सी कैटेगरी के अंदर रखा गया था और तीन ट्रीटीज के मुकाबले जो है इसको मर्ज कर दिया गया था। अब इसको क्या किया गया, 1950 में आप देखिए तो डिवाइड कर दिया गया, बाइफर्केट कर दिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। कुछ पार्ट आपका west bengal में आ गया जो कुछ बिहार मैंने बताया, और कुछ हिस्सा जो है इसका आसाम में चला गया। तो यहां पर क्या होता है कि इनके द्वारा 1998 में ये जो ये जो ऑर्गेनाइजेशन आप देख रहे हो ग्रेटर कूच बिहार पीपल्स एसोसिएशन, उन्होंने इसका मुद्दा उठाया और कहा कि हमें अपना एक डिस्ट्रिक्ट चाहिए। और इनके हिसाब से वो जो north bengal वाला एरिया है वो तो है ही है, प्लस आसाम का अगेन कोकराझार, बोंगईगांव और धुबरी, जो मैंने आपको बताया ना ये वाला कामतापुर मूवमेंट, कुछ वैसा ही आपको यहां पर भी एरियाज देखने को मिलेगा। लेकिन इसका भी कोई बहुत असर नहीं होता है। 2008 के बाद से कोई मेजर जो है मूवमेंट नहीं हुआ, क्योंकि 2005 में बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया गया था और 2008 में यहां पर जो पार्टी है कोच बिहार डेमोक्रेटिक पार्टी जो उन्होंने बनाया था वो फास्ट अनटू डेथ चले गए और उन्होंने कहा कि हमारे जितने भी लीडर्स हैं आप उनको प्लीज रिलीज कर दो। तो ये तीन मूवमेंट है दोस्तों, और गो, gorkhaland हम कह सकते हैं कि अभी तक का सबसे बड़ा मूवमेंट जो north bengal से सेपरेट करने को मिलता है। लेकिन एक नई चीज इस वाले में देखने को मिली है कि जो bjp के एमपी हैं उन्होंने जंगल महल वाला मैंने आपको दिखाया जो वेस्टर्न साइड वाला है उसको भी अलग राज्य की डिमांड कर रही है। तो कंक्लूजन में हम क्या कह सकते हैं, देखिए जो mamata banerjee हैं उनका यही बयान आया है कि ये हम ऐसा होने नहीं देंगे, यूनियन टेरिटरी स्पेशली नहीं होने देंगे, क्योंकि यूटी के केस में क्या होता है वो सब कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आ जाता है और जो लोग हैं वो न्यू दिल्ली के मर्सी पर आ जाते हैं, मतलब नई दिल्ली जो भी कुछ करेगी वही करेगी। तो इसके लिए mamata banerjee का कहना है ये हम कभी होने नहीं दे सकते और जो लोग हैं उनकी फ्रीडम चली जाती है इस तरह की चीजों की वजह से। जो भी है ये पॉलिटिक्स वगैरह आपका चलेगा, लेकिन जो मुद्दा था ओवरऑल सेपरेट स्टेट का वो क्यों हो रहा है, किस लिए, अभी तक क्या हुआ, I am sure कि आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, जब हम स्टेट की बात करते हैं, अगर सपोज नया स्टेट बनाना है, ठीक है, तो उसमें आपको पता है बिल वगैरह लाना पड़ता है, क्या उसमें प्रेसिडेंट की सहमति चाहिए नहीं चाहिए, जो भी है यहां पर अगर नया स्टेट फॉर्म करना है उसके लिए क्या प्रोसेस अपनाना होगा, इसमें से चार में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेफिनेटली आप हमारा ऐप डाउनलोड करिए, study I Q dot com visit करिए, सभी जानकारी आपको बहुत ही अफोर्डेबल रेट्स पर कोर्सेज मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.